आदाब, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है QNS न्यूज़ में और मैं हूं आंचल मिस्कीन। चलिए आज की पेशकश की शुरुआत करते हैं। अपना शहर सुंदर हो, साफ हो, वेल प्लान्ड, डिज़ाइंड और कंस्ट्रक्टेड हो और हर मामले में एफिशिएंट हो, ये उस शहर में रहने वाले हर सिटीज़न का सपना होता है और इसको साकार करना देश के सरकार का कर्तव्य है। हम ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि देश हर मामले में एफिशिएंट हो, अप टू द मार्क हो और बदलते समय के साथ साथ कदम से कदम मिलाकर सही से चले, इसको इंश्योर करने की जिम्मेदारी चुनी हुई सरकार की ही होती है। तो इसी बात को नज़र में रखते हुए साल 2015 में पीएम नरेंद्र मोदी ने देश के कुछ शहरों की लिस्ट बनाते हुए उन्हें स्मार्ट सिटी बनाने के प्लान को अनाउंस किया और इस लिस्ट में जम्मू कश्मीर का नाम भी शामिल किया। इसी को नज़र में रखते हुए जम्मू कश्मीर यूटी के ऑनरेबल एलजी श्री मनोज सिन्हा ने कल कुछ अनाउंसमेंट्स की। एक अनाउंसमेंट के तहत झेलम रिवर फ्रंट को अहमदाबाद में स्थित साबरमती रिवर फ्रंट के जैसे डेवलप करने की शुरुआत के लिए नींव रखी गई। श्रीनगर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के अंडर जल शक्ति डिपार्टमेंट इस 75 करोड़ की कॉस्ट वाले प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करेगी। इस प्रोजेक्ट के फेज़ वन में झेलम रिवर फ्रंट को मॉडर्न पब्लिक यूटिलिटीज़ और state of the art green space में बदलने की परिकल्पना की गई। इसके साथ बेहतर शॉपिंग एक्सपीरियंस और बेटर एम्बियंस के लिए पोलो व्यू रोड को रीडेवलप करने के लिए, जिसकी लागत 5.3 करोड़ की है, उसके लिए भी ऑनरेबल एलजी ने नींव रखी। और इसी मौके पर ऑनरेबल एलजी का कहना था कि जे एंड के यूटी की सिटीज़ को सिस्टमैटिकली इम्प्रूव करने का काम बहुत समय से ओवरड्यू है। आइए देखें फर्दर इस मौके पर एलजी श्री मनोज सिन्हा का क्या कहना था।
पिछले दिनों मुझे दुबई जाने का अवसर मिला। आज आपके बीच में कह सकता हूं, दुबई की सरकार में जम्मू कश्मीर को लेकर के और विशेष रूप से कश्मीर को लेकर के मैं पूरी तरह आशान्वित हूं कि आने वाले कुछ महीनों में उसका प्रतिफल भी श्रीनगर और कश्मीर और जम्मू के लोग देख सकेंगे। क्या हक नहीं है यहाँ के अब नौजवान को यहाँ भी बढ़िया मॉल हो और वो जाकर के खरीदारी कर सके? श्रीनगर से कोई सामान लेने के लिए, ब्रांडेड सामान लेने के लिए दिल्ली और बेंगलोर जाएं। कुछ लोग नहीं चाहते हैं कि यहाँ के नौजवानों को अवसर मिले, लेकिन मैं समझता हूं कि अब शायद वो गंवारा यहाँ के लोग, यहाँ की आवाम और यहाँ के नौजवान भी नहीं करेंगे। क्या आईटी टावर्स नहीं बनने चाहिए? क्या यहाँ बढ़िया अस्पताल प्राइवेट सेक्टर के नहीं बनने चाहिए? ऐसे कई प्रस्ताव हमारे सामने आए। आज आज अवसर नहीं कि मैं उस पर एक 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 विषय पर मैं विस्तार से बताऊं, लेकिन मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि श्रीनगर और जम्मू दोनों शहरों में देश के जो बड़े अस्पताल ये आने वाले कुछ दिनों में ही अपना काम शुरू करेंगे और वो हकीकत में बदलता हुआ यहाँ के लोगों को अच्छे इलाज की सुविधा मिले, इसका प्रबंध भी हम करने जा रहे हैं।
इसके अलावा J and K single window portal single window dot J K dot G O V dot in को लॉन्च किया गया और नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम के साथ इंटीग्रेट किया गया। अब तक इस सिंगल विंडो सिस्टम में 130 इंडस्ट्रियल सर्विसेज को इस ऑनलाइन पोर्टल पर लाया गया और फर्दर इस साल इस गिनती को 160 पर लाया जाएगा। दोस्तों, देखा जाए तो जम्मू कश्मीर को स्मार्ट सिटी बनाने की ओर यूटी एडमिनिस्ट्रेशन अपने कदम आगे बढ़ा रही है। पर दोस्तों, ये एक पहलू है। अगर हम किसी चीज़ को एनालाइज करते हैं तो सिक्के के दोनों पहलुओं को purely on the basis of logic and facts discuss करते हैं। हम भी वही करेंगे। दोस्तों, जब किसी प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट की अनाउंसमेंट की जाती है तो उसमें जो बात मायने रखती है वो है ज़मीनी हकीकत यानी ग्राउंड रियलिटी। और अभी तक मोस्टली जैसी ग्राउंड रियलिटी रही है उससे प्रोजेक्ट के सक्सेस का भरोसा कम हो जाता है। स्मार्ट सिटी में कई फैक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं जिसमें सबसे बेसिक सफाई और क्लीनलीनेस आती है। और कश्मीर में इसका क्या हाल है ये किसी से नहीं छुपा। जैसे झेलम नदी को अगर देखा जाए तो ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन आज का नहीं है, कई डेकेड्स से ये कश्मीर की शान बढ़ाता आया है, टूरिज्म के लिहाज से अहम रहा है। पर झेलम के किनारे या उसके कुछ किलोमीटर दूर कैसी गंदगी देखी गई है ये सब जानते हैं। इस पर हम रिपोर्ट भी आपके सामने ला चुके हैं। तो अब यहाँ सवाल ये है कि जब इतने लंबे समय से झेलम नदी का इलाका टूरिस्ट अट्रैक्शन बना हुआ है और फिर भी वहाँ गंदगी से वो हमेशा घिरा ही रहा है, तो ऐसे में इसे डेवलप करने के बाद कैसे ये इंश्योर किया जाएगा कि ऐसे फिर नहीं होगा? रिश्वत, काम चोरी या ऐसी किसी इनएफिशिएंसी के हत्थे ये प्रोजेक्ट नहीं चढ़ेगा, इसको कैसे सरकार इंश्योर करेगी? ऊपरी डेवलपमेंट से पहले इंटरनल रिहेबिलिटेशन की सख्त ज़रूरत है, यानी जो लूप होल्स ऐसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट्स को फेलियर बना सकती है उसको कैसे बंद करना है, ख़त्म करना है, ये किसी भी चीज़ से पहले सरकार को तय करना है। दोस्तों, गंदगी और करप्शन तो एक मसला है, ऐसे कई और मसले हैं जिन पर साथ ही साथ प्रोजेक्ट को सक्सेस बनाने के लिए गौर करना है, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि ये सुंदर सपना बस एक सपना ही बनकर रह जाए। इसीलिए उम्मीद है कि सरकार जितना ऊपरी सतह पर काम करेगी उतना ही भीतरी सतह पर भी काम कर ऐसे प्रोजेक्ट्स को सक्सेसफुल बनाएगी। तो इसी बात के साथ दोस्तों, हमारी आज की इस पेशकश में सिर्फ इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे आप सभी के सामने किसी और रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए बाकी खबरों के लिए आप सभी बने रहिए QNS न्यूज़ के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।